नमस्कार। इस श्रृंखला के तीसरे वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इंडियन मार्केट में किस तरह के calcium और vitamin D उपलब्ध है और आपके लिए कौन सा calcium सूटेबल है। Calcium बहुत तरह के मॉलिक्यूल्स में आता है, पर दो मॉलिक्यूल्स जो सबसे ज्यादा जरूरी है आपके लिए जानना वो है calcium carbonate और calcium citrate. एक चीज और जो आपको जाननी चाहिए वो है एलिमेंटल calcium. इसका सरल मतलब है कि आपकी calcium की गोली के अंदर वाकई में calcium कितना है। calcium carbonate में हाईएस्ट एलिमेंटल calcium मिलता है। 1000 मिलीग्राम calcium carbonate से आपको 400 मिलीग्राम calcium मिलेगा, तभी उसकी एलिमेंटल calcium की परसेंटेज 40 है। calcium citrate की एलिमेंटल परसेंटेज है 21, यानी कि 1000 मिलीग्राम calcium citrate से आपको 210 मिलीग्राम calcium मिलेगा। calcium carbonate सबसे सस्ता प्रिपरेशन भी है calcium का। अब कम एलिमेंटल calcium का यह मतलब नहीं है कि गोली खराब है, इसका जस्ट ये मतलब है कि आपको calcium citrate दुगनी लेनी है। अगर आपको calcium carbonate की एक टैबलेट लेनी है तो हो सकता है आपको calcium citrate की दो टैबलेट्स लेनी पड़े। Calcium का एब्जॉर्प्शन हमारे इंटेस्टाइन से ब्लड में हमारे स्टमक की एसिड पर निर्भर करता है। इसीलिए हम सलाह देते हैं कि calcium carbonate आप खाने के साथ लीजिए, क्योंकि जब आप खाना खाते हैं तो पेट में एसिड बनता है, उसी एसिड से आपके calcium का एब्जॉर्प्शन भी हो जाएगा। Calcium citrate के लिए कोई ऐसी आवश्यकता नहीं है, आप calcium citrate को कभी भी ले सकते हैं। और 500 मिलीग्राम calcium एक ऑप्टिमम डोज मानी जाती है। अगर आपकी calcium टैबलेट 1000 मिलीग्राम की है या 1200 मिलीग्राम की है, हो सकता है आपके इंटेस्टाइन में उसको डाइजेस्ट करने की क्षमता ही ना हो। Vitamin D दो मेजर टाइप्स के होते हैं, inactive form of vitamin D three and active form of vitamin D three. जो इनएक्टिव फॉर्म है विटामिन डी थ्री का वो cholecalciferol कहलाता है। एक्टिव फॉर्म दो तरह के होते हैं, अल्फा कैल्सीडायोल एंड कैल्सीट्रायोल। अब यह जानना आपके लिए क्यों जरूरी है। अंग्रेजी में एक कहावत है, हॉर्सेस फॉर कोर्सेस। सो ये तीन तरह के vitamin D तीन तरह के लोगों के लिए बने हैं। अगर आप अदरवाइज हेल्दी हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आपके लिए cholecalciferol काफी है। लिवर पेशेंट्स के लिए हम अल्फा कैल्सीडायोल रेकमेंड करते हैं और किडनी पेशेंट्स के लिए हम कैल्सीट्रायोल रेकमेंड करते हैं। हैरानी की बात यह है कि इंडियन मार्केट में इस पेपर के अनुसार, जो कि 2016 में छपा था, सिर्फ 10% vitamin D के प्रिपरेशन cholecalciferol है। तो अगली बार जब आप केमिस्ट से vitamin D लेने जाएं, एक बार जरूर चेक कर ले कि जो vitamin D आपको मिल रहा है वो cholecalciferol है या दूसरा फॉर्म ऑफ vitamin D है जो कि अननेसेसरीली एक्सपेंसिव है और आपके लिए जरूरी भी नहीं है।
cholecalciferol के फायदे ये हैं कि ये चीप है, इससे vitamin D शरीर में धीरे धीरे बढ़ता है। Vitamin D की डेफिशिएंसी जितनी प्रॉब्लम है उससे ज्यादा प्रॉब्लम vitamin D का एक्सेस है। सो, इसलिए इसमें vitamin D लेवल्स की मॉनिटरिंग की कोई आवश्यकता नहीं है, calcium मॉनिटरिंग की भी कोई आवश्यकता नहीं है cholecalciferol से। मार्केट में बहुत तरह के calcium vitamin D मिलते हैं। कई बार मेरे से पेशेंट्स कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमको सबसे अच्छी calcium लिखना। अब इसका सरल जवाब यह है कि जो calcium आप आसानी से पचा पाएं वो आपके लिए सबसे अच्छी है। बहुत टाइप के कैल्शियम्स आते हैं, जैसे कि कोरल calcium, जिसमें बहुत टॉल क्लेम्स है कि ये 200 बीमारियों के साथ रक्षा करता है आपकी। कोरल calcium सिर्फ calcium carbonate है, तो ज्यादा महँगा calcium लेना जरूरी नहीं है आपके लिए ज्यादा अच्छा हो। आप अपने calcium को अच्छी तरह से जानिए और ये जानिए कि आपके लिए कौन सा calcium उचित है। और इतने सारे कैल्शियम्स होने के कारण चॉइस करने में आपको आसानी होने के लिए मैंने ये एक सिंपल लिस्ट प्रिपेयर करी है। सबसे पहली चीज प्राइस। जो calcium और जो vitamin D सस्ता है वो आपके लिए अच्छा है, क्योंकि इसको रोज लेना है, इसको आजीवन लेना है। दूसरी चीज टैबलेट का साइज। अगर गोली बड़ी है तो निगलने में कठिनाई होगी, अगर गोली छोटी है तो आपके लिए निगलना आसान होगा। तीसरी चीज, क्या आप इसको खाने के साथ ले सकते हैं, क्या आपके लिए कन्वीनियंट है? अगर है तो आप calcium carbonate लीजिए, अगर नहीं है तो आप calcium citrate लीजिए। चौथी चीज, कितनी गोलियाँ। जनरली जितनी कम गोली ली जाए उतना आपके लिए अच्छा है, उतना कम आपके शेड्यूल के साथ इंटरफेरेंस होगा। तो जो calcium आपको ज्यादा एलिमेंटल calcium दे शायद आपके लिए ज्यादा बेहतर रहे। और क्या आप अन्य दवाएँ ले रहे हैं, ये स्पेशली हमारे सीनियर सिटीजन्स के लिए बहुत जरूरी सवाल है। देखा गया है कि ब्लड प्रेशर की दवाइयां, थायराइड की दवाइयां और कुछ एंटीबायोटिक्स calcium के साथ रिएक्ट करती हैं। दौरे की दवाइयां भी calcium के साथ रिएक्ट करती हैं। अगर आप एसिडिटी की गोली लेते हैं तो आपके लिए calcium carbonate उचित नहीं है, क्योंकि आपके पेट में पचेगा ही नहीं। अगर आप एसिडिटी की गोली लेते हैं तो calcium citrate लीजिए। और अगर आप ये सारी दवाइयों में से कोई भी एक दवाई लेते हैं तो इन दवाइयों में और calcium की दवाई में कम से कम चार से छह घंटे का अंतर रखिए। अगले वीडियो में मैं एड्रेस करूँगा कि calcium और vitamin D के क्या कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं और इनके बारे में क्या कॉमन मिथ्स यानी कि गलतफहमियाँ हैं।